प्रदेश के ओद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल नंदी ने आज मेरट में ओद्योगिक शेत्र का ब्रहमन किया इस दोरान स्पोर्ट्स गुड्स की भला इंटरनेशनल यूनिट का निरिक्शन किया इसके बाद उन्होंने निवेशकों के साथ समवाद कर उनकी समस्याइं जानी और उनका समधान भी किया कैबिनेट मंत्री नंद गोपाल नंदी ने कहा कि 2017 के बाद प्रदेश को सर्वताम प्रदेश बनाने का प्रयास लगातार जारी है जिसमें सफलता भी मिली है उन्होंने कहा कि दुनिया भर में भारत इंडस्ट्री लगाने का डेस्टिनेशन बना है लेकिन भारत में यूपी इंडस्ट्री लगाने के लिए डेस्टिनेशन बन रहा है देश और दुनिया के निवेशक यूपी की और आकरशित हो रहे हैं भाजपास सरकार्मे प्रदेश में कानुन व्यवस्था सुधरी है और ओद्योगीक विकास का वाता वरंड पना है सरिमनी करने जा रहा है उसकी तयारी है तो और इंडेश्टिस को क्या-क्या समस्याएं हैं एक इंडेश्टिल एरिया में कितनी फैक्ट्री चल रही है कितनी बंद है बंद है तो क्यों है और कब से बंद है उनका हम क्या कर सकते दूसरे को दे सकते हैं किस तरह से उनसे वापस लेके दूसरे को दे सकते हैं या एक MOU करके वह फैक्टिक चल पड़े तो पूरा इंडेस्टेल एरिया बहाल हो खुबसूरत हो अच्छा हो वहां का इंफार्टिक्चर अच्छा हो